फ्यूचर ऑफिसर्स, मैं अक्षय मौर्य आज अभी के आप सभी के साथ फिर से जुड़ा हूँ। जैसे कि हमारी SPRINT SERIES कंटिन्यूअस चल रही है, तो इस सीरीज़ के रिगार्डिंग जो भी हमने अभी तक वीडियो लेक्चर्स रिकॉर्ड कर लिए हैं या यूट्यूब पे डाल दिए, तो आप सभी ने उन्हें बहुत पसंद किया। जैसे कि पॉलिटी का हो गया, मैथ्स हो गया, इंग्लिश हो गया, साइंस प्लस जियोग्राफी और अब हिस्ट्री चल रहा है। तो कंटिन्यूअस हम आपके लिए डाल रहे हैं। और आपको पता है स्प्रिंट नाम क्यों रखा है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तो चलो शुरू करते हैं हमारा हिस्ट्री का लेक्चर। आप सभी मेरा नाम जानते हैं, मैं अक्षय मौर्य, जो आपको हिस्ट्री पढ़ाता हूँ और समझाता हूँ। तो कंटिन्यूअस हमारे काम चल चल रहे हैं और आप जुड़े रहे। किसी भी पीडीएफ के लिए हमारे टेली Telegram चैनल पे या Telegram ग्रुप पे आप आके ले सकते हो। तो चलो चालू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन आज का, जो कि हिस्ट्री का रहेगा। आज हम करने वाले एशियंट हिस्ट्री। एशियंट हिस्ट्री में कौन सा एज है? VEDIC AGE। Indus valley civilisation हम कंप्लीट कर चुके हैं बाय हार्ट अच्छे से, जिसमें उसमें छोटे से छोटे फैक्ट्स जो भी कवर हम कर सकते थे तो वो हमने कवर करे। ठीक है, तो बिल्कुल जुड़े रहे और पसंद करें। तो पहला क्वेश्चन जो आज का है, द उपनिषद्स आर द उपनिषद्स क्या है? तो ये क्या है? The source of Hindu philosophy. Option C will be the correct answer. इसमें ऑप्शन सी करेक्ट है। अब एक काम करते हैं, जब उपनिषद्स की बात हुई है तो हम उपनिषद्स के बारे में थोड़ा जान भी लेते हैं, क्योंकि एंड में हमें सारी चीज़ें समझनी है। तो सबसे पहला उपनिषद कौन सा है? अतर्य उपनिषद, अतर्य साहब का उपनिषद जी। ये पहला उपनिषद से कुछ इंपॉर्टेंट उपनिषद से जो कि हमें करने रहते। फिर चंदोगया उपनिषद, चलो चंदोगया भी लिखिए, चलो एक स्टेप बाय स्टेप। अतर्य उपनिषद, चंदोगया उपनिषद, है ना, दो उपनिषद हो गए। और, और कौन से हो गए? अब चलो इन्हीं उपनिषद के बारे में, जैसे कि अतर्य उपनिषद किस चीज की बात करते? आत्मा की बात करते, अबाउट आत्मा की, आत्मा को सोल और मुक्ति, इन सब चीज़ों की वो बात करते रहते कंटिन्यूअस लेवल पे, है ना। और दूसरा हम अगर बात करें तो और क्या बात करता है, चंदोगया जो उपनिषद है वो रिदम और चैंटिंग ऑफ मंथ। चंदोगया किस पे डिपेंडेंट है? रिदम पे और चैंटिंग ऑफ मंथ्स की एक मंत्र किस टोन में कैसे बोले जाएँगे। जैसे आज हमारे हिंदू धर्म में हर मंत्र बोलने की टोन अलग है, रिदम अलग है, तो ये वहाँ से आया, कहाँ? चंदोगया उपनिषद से। और ये क्या मेंशन करता है भाई? लॉर्ड कृष्णा का चंदोगया उपनिषद में क्या मेंशन है? लॉर्ड कृष्णा का चाइल्डहुड, लॉर्ड कृष्णा का चाइल्डहुड, जिसे आज आप लोग क्या कहते हो, कृष्ण की लीला बचपन की, है ना, कृष्ण के बचपन की लीला जिसे आप आज हमेशा पढ़ते रहते हो, तो वो कहाँ से आई है? छांदोग्य उपनिषद। दूसरा कौन सा है? कथा उपनिषद। कथा उपनिषद किस चीज के बारे में, सॉरी तीसरा कथा उपनिषद। ये कथा उपनिषद किस चीज के बारे में बात करता है? नचिकेतन और यम के बीच में जो डायलॉग हुआ है, जो डिस्कशन हुआ है, उस चीज के बारे में ये कथा उपनिषद हमें ब्रीफ नॉलेज देता है। और क्या बताता है? आत्मा, नॉलेज और मोक्ष। किस चीज के बारे में बता रहा है? आत्मा, नॉलेज और मोक्ष के बारे में बता रहा है छांदोग्य उपनिषद, ठीक, ए, सॉरी कथा उपनिषद, है ना। और अंतिम और आ, आ, इसके बाद कौन सा है? बृहद अरंक, बृहदंक उपनिषद, बृहदंक उपनिषद। ये बृहदंक उपनिषद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये बात करता है ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ आत्मा की, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ आत्मा, ठीक है। और अब सबसे ज़्यादा आखिरी और इम्पोर्टेंट मुंडका उपनिषद, है ना। मुंडका उपनिषद अब लिखने कहाँ जगह, इधर लिख देता हूँ, चलो हटाओ, ये लो मुंडका उपनिषद। ये किस, इसमें क्या गिवन है? सत्य, सत्यमेव जयते, जो कि हमारे नेशनल एनवलप में है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडका उपनिषद से, भूलना मत। लास्ट ईयर CDS, अभी CDS वन में ये क्वेश्चन था, डायरेक्ट क्वेश्चन था, और हमने इस चीज़ का ध्यान दिया था और अच्छे से हुआ था, तो ये बहुत अच्छे से ध्यान रखना, मुंडका उपनिषद से ही सत्यमेव जयते लिया गया है, ठीक है। इससे ज़्यादा और क्या है तो आप ये समझ लेना, पढ़ लेना, अच्छे से बाय हार्ट कर लेना, और कहीं कोई दिक्कत हो तो मैं तो हुई फिर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, आज के दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते। Who was the first European to designate Aryan as a race? Aryan की डेजिग्नेशन किसने करी थी एज अ रेस? तो वो है भाई मैक्स मूलर साहब। Option C will be the correct answer, Max Muller साहब। मैक्स मूलर साहब की थ्योरी कौन सी है? वाई क्रोम, क्रोमोसोम थ्योरी है। इसमें वो क्या बताते हैं कि साउथ सेंट्रल एशिया से आए हैं कौन? आर्यंस, ठीक है। अब इसमें कुछ और नाम है, जनरल कनिंघम, इनको इनके बारे में चलो छोड़ो, कनिंघम साहब के, एच एच विजलन साहब को भी, विलियम जॉन साहब की बात करते हैं हम। इसमें से विलियम जॉन साहब की थ्योरी है लिंग्विस्टिक थ्योरी, लिंग्विस्टिक थ्योरी दी थी उनने। क्या कहा था? जो मैत्री और पैतृ वर्ड है हमारे संस्कृत का, वो कहाँ से लिया गया है? लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज से, है ना। तो उनने इस तरीके से उसको जस्टिफाई करा था, ठीक है। तो, अ, विलियम जोन्स साहब की जो भी थ्योरी है आर्यंस पे बेस्ड, वो किस पे? लिंग्विस्टिक पे। और मैक्स मूलर साहब की किस पे बेस्ड है? रेस पे, वाई क्रोमोसोम सेंट्रल एशिया से आर्यन आए, ठीक है। तो चलिए थर्ड क्वेश्चन को, which river has no mention Rigveda, तो सीधा साफ फैक्ट क्वेश्चन आ गया, इसमें कुछ समझने की जरूरत नहीं है। क्या है? नो मेंशन, मेंशन सिंधु का मेंशन है, हाँ भाई गलत हो गया। सरस्वती का मेंशन है, ये भी गलत हो गया। यमुना का भी मेंशन है, कौन सी बची? प्रियार, पीआर रिवर बची है, है ना, सॉरी। ये जो रिवर है ये साउथ इंडिया में कहाँ बहती है आप बताओगे, और किस स्टेट से निकलती है? चलो ये क्वेश्चन आपको आज दिया ज्योग्राफी का एक, चलो देखते हैं कैसी ज्योग्राफी है तुम्हारी। The Rigveda god Varun, god Varun की बात हो रही है ऋग्वेद के पीरियड की, not in later Vedic period की। तो भाई क्या माना जाता था? The guardian of cosmic energy, cosmic order, sorry, the guardian of cosmic orders किसे माना जाता था? वरुण को। चलो अब इसमें कुछ ज़्यादा समझने का ही नहीं है, चलो इसमें भी समझा ही दूँ क्या। चलो गॉड्स की बात हुई है, ऋग्वेद के टाइम की गॉड्स की बात है। ऋग्वेद में कौन कौन गॉड है भाई? नेचुरल पावर्स है गॉड, नेचुरल पावर्स, इंद्र हो गया है ना, इंद्र इज अ हेड, उसके उनके बाद अग्नि, अग्नि कौन है भैया? बीच, बीच के वो हेल्पर है अग्नि। क्यों? क्योंकि जो भी सेक्रीफाइस हवन यज्ञ हो रहा है वो आगे के थ्रू हो रहा है, तो ये माना जाता था कि आगे ही कनेक्ट करवा रही है हमें इंद्र से, है ना। तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होना इस चीज में। चलो अगले की ओर, the great law giver in Asian, सबसे अच्छा लॉ किसने दिया था? ये भी एक क्वेश्चन आया था और कई बच्चों ने गलत किया था। Option A Manu will be the correct answer, क्योंकि मनु की कौन सी, मनु स्मृति, वो क्या बताती है? हाउ टू लिव, कैसे जिया जाता है, ये एक लॉ है, नियम है, ठीक है। और इस मनु स्मृति को ही माना जाता है लॉ गिवर, मनु को ही माना जाता है लॉ गिवर। जैसे एशियन पीरियड के कौन है? मनु, मनु साहब को माना जाता है। और मॉडर्न इंडिया के मनु कौन है? भीमराव अंबेडकर जी, भीमराव अंबेडकर जी। मॉडर्न मनु के नाम से किन्हें जाना जाता है? भीमराव अंबेडकर जी को, है ना। अब who was the eldest brother among the Pandavas, अब ये क्वेश्चन यार तुम सबको पता है, इतनी ज्यादा वो सुन लिया है तुम लोगों ने, क्या कहते हैं गीता में से, तो आप सभी को पता है सबसे एल्डेस्ट ब्रदर कौन है? युधिष्ठिर है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
The first to invade India, सबसे पहले किसने इन्वेड किया था? आर्यंस ने किया था invade. Option A will be the correct answer. कैसे किया था? सेंट्रल एशिया, सेंट्रल एशिया के वहां से एंट्री करी। अगर कॉस्कस सी और यूराल सी के बीच में से एंट्री करी, सबसे पहले आ गए ईरान वाले पार्ट में। ईरान इधर किस नाम से जाना गया उन्हें? इंडो ईरानी। फिर वो ये आ गया है इधर से नीचे, फिर वो मुड़े इस साइड, तो कहाँ अफगानिस्तान वाले पार्ट जो हमारे इंडिया में एंटर करे, जैसे ही वो इंडिया में एंटर करते तो उनका नाम क्या हो जाता है? आर्यन हो जाता है। ठीक है, याद रखना, ये भूलना मत, बिल्कुल कभी मत भूलना, ये कॉन्सेप्ट है ना। बाकी कभी क्लास चाहिए हो तो बताना। The origin of Indian music would be traced from, India का जो ओरिजिन म्यूजिक है वो कहाँ से ट्रेस किया जा सकता है? तो वो ट्रेस किया जाता है सामवेद से। सामवेद, अमिता जी काट दो अगर काटना हो तो, ठीक है, सामवेद, सामवेद से, ठीक है। अब यहाँ चारों वेदों की बात है तो चारों वेदों की आज हम बात कर ही लेते क्योंकि ऋग्वेद का पीरियड की बात चल रही है, और जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ेगा तो हम सारी बातें करेंगे, ऐसा नहीं है कि कुछ भी छूट छूटेगा। माइनर से माइनर मैं आपको इन्फॉर्मेशन कम टाइम में देने की कोशिश करूंगा। तो पहला हम देखते हैं ऋग्वेद। ऋग्वेद क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन उस टाइम का क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन है, वो चला रहा है सभ्यता समाज को। तो ऋग्वेद में जो भी चीज मेंशन होगी वो स्ट्रांगली और स्ट्रिक्टली फॉलो की जाएगी ऋग्वेद के लोगों के द्वारा, है ना। तो पहला ऋग्वेद, ऋग्वेद में कितने मंडल्स है? अभी एक नॉर्मल सा क्वेश्चन है, दस मंडल है और वन जीरो ट्वेंटी एट हिम्स है, है ना। ये चीज तो आपको पता ही है। अब ऋग्वेद के बारे में थोड़ी और डिटेल जानकारी करते हैं अगर हम, तो किसके लिए गाए जाते थे ये, किसके लिए गाए जाते थे ये मंत्र? संग फॉर इंद्रा, अग्नि, मैत्रा, ये सब मित्रा, ये सब गॉड है जिनके लिए ये गाए जाते थे, इसके मंत्र मतलब सुनाए जाते थे, गाने का एक वे होता था। और पुरुषः सूक्ता एक बहुत अच्छा वर्ड है, पुरुषः सूक्ता, ये क्या बताता है? ये वन सिस्टम के बारे में बताता है कि किसका, अ, जो गॉड है किस बॉडी पार्ट से किसका जन्म हुआ। जैसे हेड से ब्राह्मण है, हाथ से क्षत्रिय है, बाकी पार्ट से, मतलब ऐसा डिवाइडेशन जो बताया गया है क्षत्रिय ब्राह्मण, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र का, ये यहाँ से पता चलता है हमें। तो ये कौन से मंडल में गिवन है? टेंथ मंडल में गिवन है, टेंथ मंडल में गिवन है और नाइन्टी टू वा हिम्स है, है ना, याद रखना, ठीक है, टेंथ मंडल और नाइन्टी टू वा हिम्स। अब आ जाओ एक और इम्पोर्टेंट चीज जो छूटनी नहीं चाहिए यहाँ से, गायत्री मंत्र।
गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र कौन से वाले हिम्स में? तीसरे मंडल के 62 वाले हिम्स में गिवन है। अब ये मिस्टेक तो बिल्कुल मत करना पेपर में। अब आ जाओ यजुर्वेद पे, थोड़ी हम यजुर्वेद की भी बात कर लेते। सामवेद की क्या है भाई? सामवेद को अपन जानने के पहले यजुर्वेद जान लेते हैं। Rituals rules at the time of sacrifice, इसमें क्या मेंशन है भाई? रिचुअल्स मेंशन है कब के टाइम की? At the time of sacrifice. Sacrifice मतलब यज्ञ हवन वगैरह में जो जैसी रिचुअल्स है, नियम कायदे कानून है, वो कहाँ से आते हैं? यजुर्वेद से आते हैं। अब यजुर्वेद के भी दो पार्ट्स कर दिए जाते हैं। पहला पार्ट, दो पार्ट्स कर दिए जाते हैं यजुर्वेद के भी। एक तो हो गया शुक्ला यजुर्वेद, ठीक है, एक तो हो गया शुक्ला यजुर्वेद, दूसरा कौन सा हो गया? कृष्णा यजुर्वेद, ठीक है। यहाँ मिस्टेक मत करना, कृष्णा यजुर्वेद, दो पार्ट होगा, शुक्ला यजुर्वेद और कृष्णा यजुर्वेद, याद रखना ये चीज है ना। और यजुर्वेद में ही पहली बार एक वर्ड यूज किया गया है काल। ये जो काल वर्ड यूज किया गया है किसके लिए यूज किया गया है? आयरन के लिए। यहाँ से हमें पता चलता है कि जो तीनों वेद है वो एक, अ, बाद में लिखे गए थाउजेंड बीसी के बाद। सबसे पुराना वेद कौन सा है? ओल्डेस्ट ये वाला वेद है, ऋग्वेद। और ये क्या है? World heritage world heritage books में भी इंक्लूड है हमारा ऋग्वेद, भूलना मत, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। तीसरा आ जाओ सामवेद पे। सामवेद क्या बताता है? अब जैसे कि म्यूजिक, इंडियन म्यूजिक के बारे में बताता है तो यही कि इंडियन म्यूजिक कहाँ से निकला है? सामवेद में से निकला है। और अंतिम और आखिरी but not the last one, Atharvaveda किस बारे में बताता है? डार्क मैजिक के बारे में बताता है। ये तो आप सभी को पता होगा कि अथर्ववेद से क्या निकला है, डार्क मैजिक निकला है। अब इस डार्क मैजिक के साथ साथ क्या क्या चीजें इसमें मेंशन है, detail of ritual charms and spell. अब इसमें एक चीज और डिटेल्स दी गई है, काय की डिटेल्स दी गई है? रिचुअल्स की, काला जादू कैसे करोगे, चार्म्स, स्पेल्ड, स्पेल्ड की भाई ईवल के लिए और डिसीजेस के लिए कैसा क्या है, डिसीजेस की भी जानकारी कहाँ दी गई है अथर्ववेद में कि कैसे ठीक होगी, कैसे नहीं ठीक होगी, क्या उसका ट्रीटमेंट है। और आ, अथर्ववेद में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि गिवन है beliefs of non Aryan. Non Aryans की बिलीफ्स कहाँ गिवन है?
अथर्ववेद में। ये हमारे कुछ चार वेद है जो कि आपको याद रखना है। याद रखना यजुर्वेद भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, शुक्ला यजुर्वेद और कृष्णा यजुर्वेद। इसमें मिस्टेक बिल्कुल नहीं होनी चाहिए तुम लोगों से। The home of Gargi Maitreyi and Kapila was, कहाँ है होम? मैथिली, मैथिली में होम है, याद रखना ये चीज। चलो ये तो सीधा सीधा है। Patanjali is well known for the compilation of Yoga Sutra. Panchatantra Brahma नहीं, सबसे ज्यादा फेमस है योगा सूत्र। अब चलो आओ योगा सूत्र की बात कर लेते हैं। पतंजलि से निकला है। योगा सूत्र में कितने कंपाइंस है? 196, ठीक है, 196 इंडियन सूत्रास दिए गए हैं। काय के सूत्रास दिए गए हैं? योगा के सूत्रास दिए गए हैं। कितने? 196 योगा सूत्रास है कि आप योगा कैसे करोगे, किस टाइप से करोगे। ये फिलोसफी टाइप में लिखा गया है, फिलोसफिकल वे में, ठीक है। तो कितने? 196 इंडियन सूत्रास ऑफ योगा है, याद रखना है, भूलना मत। यूपी पीसीएस 2023 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। पतंजलि से भी एक क्वेश्चन है 2023 यूपी पीसीएस में, तो यहाँ बिल्कुल कोई भी गलती मत कर देना, नहीं तो फिर हम जिम्मेदार नहीं हैं। चलो अब क्वेश्चन नंबर 11, which one of the following four Vedas contains an account of magical charms and spells. अब लो ये क्वेश्चन आ गया, अभी इससे पहले ही समझाया था। मैजिकल चार्म्स, सिर्फ डार्क मैजिक की कहाँ बात हुई है? चलो बताओ। अथर्ववेद में बात हुई, मतलब मैजिकल चार्म्स एंड स्पेल्स की कहाँ बात हो रही है? Atharvaveda, option D will be the correct answer. Yajurveda, Shukla Yajurveda, Krishna Yajurveda, Samaveda, music and Rigveda is a constitution, जहाँ से जिनकी पूजन के लिए कहाँ से डिटेल गा, गाना संग जाए मंत्र पढ़े जाते हैं, इंद्र, अग्नि और मित्र के लिए, ठीक है। इसके अलावा चीज़ें जो भी बची है वो क्लास में। पुरुषा मेधा, पुरुषा मेधा नॉट पुरुषा सूक्ता, पुरुषा मेधा। अब मेल सेक्रीफाइसेस इज रेफर्ड इनटू, एक प्रकार का मेल सेक्रीफाइस होता है कि मेल कैसी क्या पूजन करेंगे, यज्ञ करेंगे, तो कहाँ से आता है वो? Option C will be the correct answer, Shatapatha Brahmana. Shatapatha Brahmana में से ये चीज आती है। The word gotra occurs for the first time, किस कहाँ पहली बार गोत्र वर्ड कहाँ यूज हुआ है? ऋग्वेद में। अब ये क्यों हुआ है सुनो, यहाँ से एक कॉन्सेप्ट सुनो। गोत्र, गोत्र बनने का रीजन क्या था? गोत्र बनने का रीजन क्या था? सोसाइटी फैल गई थी, फैलती गई थी, तो उस हिसाब से ये था कि ब्रदर एंड सिस्टर के बीच में मैरिज ना हो जाए, जिस वजह से दिक्कत हो जाएगी। तो क्या सिस्टम इंडिया में डेवलप किया गया? गोत्र सिस्टम डेवलप किया गया। गोत्र जब स्टार्ट हुआ था तो किस लोकेशन पे नाम था? लोकेशन पे नाम था जहां कैटल्स बांधी जाती थी। बाद में जाके एंसेस्टर्स पे पड़ गया, ठीक है, याद रखना। एंसेस्टर सबसे पहले किन पे था? कैटल्स पे था, फिर एंसेस्टर्स पे पड़ा। इस गोत्र में क्या होता था, उन एंसेस्टर के नाम पे वो गोत्र चलता था। और विवाह में अगर एक गोत्र है, लड़का या लड़की है, तो शादी नहीं होती थी। क्यों? क्योंकि प्योर ब्लड की शादी ब्लड को खराब नहीं करना चाहते थे। अब खराब नहीं करना चाहते थे, ऐसा माना जाता था अगर सेम गोत्र में शादी होती है या तो बच्चा मर जाएगा, डाइड हो जाएगा, या तो वो विकलांग होगा, है ना, कोई ना कोई आ, आ, क्या ह्यूमन बॉडी बॉडी प्रॉब्लम से वो परेशान रहेगा, ठीक है, इतना याद रखना। इस वजह से गोत्र सिस्टम आज भी भारत में लागू है, गोत्र, समझ गए। सबसे पहले एंसेस्टर के नाम पे था, ये सबसे बाद में एंसेस्टर के नाम पे, सबसे पहले कैटल के नाम पे था। इसमें कोई गलती मत करना, मिक्सचर ऑफ ब्लड नहीं होना चाहिए, इसलिए ये हमारे इंडियन कल्चर में गोत्र वाला सिस्टम है। और आज भी ब्लड ग्रुप चेक करने का एक तरीका था उस समय गोत्र। आज जो आप ब्लड ग्रुप चेक करते हो ना, साइंस भी मानता है इस चीज़ को, सेम ब्लड ग्रुप रहेगा, है ना, तो क्या है उसका माँ बाप का अगर सेम ब्लड ग्रुप है तो उसका इफेक्ट किस पे पड़ेगा, बच्चे पे पड़ेगा, चाइल्ड पे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेवी परिधन आदिवासा वेयर, नेवी परिधन आदिवासा क्या है भाई? हाँ, different type of garment of Aryans, option A will be the correct answer, different type of garments of the Aryans. Navy परिधन आदिवासा, चलो इसका भी बाइफर्केशन थोड़ा सा आप ले लो। नीवी, नीवी क्या है भाई? अंडर गारमेंट ही उनकी, अंडर गारमेंट, ठीक है, नीवी अंडर गारमेंट ही। आदिवासा क्या है? अपर गारमेंट है। आदिवासा क्या है? अपर गारमेंट है। और परिधन या वासा, इसका एक और नाम है वासा, भूलना मत। परिधन या वासा जो है लोअर गारमेंट है, ठीक है, ये लो। और ये, और इसका यूज कैसे बनता था? कॉटन या सिल्क से बनता था, ये भी चीज़ याद रखना है ना। उस समय के लोगों को कॉटन और सिल्क का बनाना था, तो आप कॉटन सिल्क से कपड़े बना रहे हैं, मतलब सी वीविंग और स्पिनिंग भी आ रही है, है ना। तो सीधा सिंपल बात है, ज़्यादा कंफ्यूज मत होता। Which of the following craftsmanship was not practised by the Aryans? भैया कौन सी है? ब्लैक स्मिथ, ब्लैक स्मिथ का काम नहीं करते थे वो, पॉटरी बनाते थे, जीप बनाते थे। कौन सी? इंडस वैली से, ए सॉरी ऋग्वेद की कौन सी है? ब्लैक ग्रेवेयर पेंटेड, ठीक है, ज्वेलरीज भी थी, कारपेंट्री भी थी, ब्लैक स्मिथ नहीं था। The word Veda means, the word Veda knowledge, Veda का मतलब है वेदा का द नॉलेज। जैसे कि एक वर्ड है वेदा, वेद आ हे टू नो, ये मतलब है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम आज के। अष्ट अध्याय वॉज रिटन बाय, अष्ट अध्याय किसके द्वारा रिटन है? पाणिनि जी के द्वारा रिटन है अष्ट, अष्ट अध्याय। Who is hailed as the god of medicine by the practitioner of Ayurveda? भैया गॉड ऑफ मेडिसिन किसे कहा जाता है? आप सभी को पता है, धन्वंतरी जी को कहा जाता है। शास्त्र चनवा चरक, चरक संहिता क्यों है? सुश्रुत जी ने क्या लिखा, क्या बताया, आप कमेंट बॉक्स में करके बताना। ये तो आप सभी को पता है, सुश्रुत जी बहुत ही ज़्यादा हमारे भारत के फेमस सेज रहे या संत रहे, जिनने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हमें बताई है। The stem food of the Vedic Aryans were, भैया मेन स्टेम्पल फूड क्या था वैदिक आर्यंस का? मिल्क एंड इट्स प्रोडक्ट्स। अब मिल्क 1500 से 1000 बीसी की बात करी जाए तो हमारी जो, अ, आर्यंस की डिपेंडेंसी थी वो क्या कैसी थी? पेस्टोरल थी, पेस्टोरल थी। पेस्टोरल के और सेकेंडरी क्या थी? एग्रीकल्चर। तो सबसे पहले वो डिपेंडेंट रहते थे किस पे? मिल्क एंड इट्स प्रोडक्ट्स पे। इसलिए सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल कौन थी? गाय थी। तो उसको किस नाम से याद आता था? गोधन। और unit of cow was high, ये तो आपने भी पढ़ रखा होगा हिस्ट्री एनसीईआरटी में। Unit of cow was very high, इस वजह से क्यों का गोधन से उन्हें क्या मिल रहा है? मिल्क मिल रहा है, कर्ड मिल रहा है, घी मिल रहा है, एक ही चीज़ से उनको तीन आइटम मिल रहा है, इस वजह से उनके लिए तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। पर जब 1000 बीसी के बाद लोहे की खोज हो गई, आयरन की, तो उसके बाद सिनेरियो बदला और एग्रीकल्चर क्या हो गई? प्राइमरी हो गई और पेस्टोरल सेकेंडरी हो गई। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना, यहाँ गलती मत कर देना। आ जाओ, in which language was the Shrimad Bhagavad Gita originally written? कौन सी लैंग्वेज में रिटर्न है श्रीमद् भगवद गीता? संस्कृत लैंग्वेज में। किसके द्वारा लिखी गई है श्रीमद् भगवद गीता? आप सभी को इसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, मैं नहीं बता रहा। The battle of Mahabharata believed to be fought at Kurukshetra for 18 days. 18 days के लिए महाभारत फॉट की गई है। महाभारत ऐसा भी माना जाता है जो दस भारता वॉर हुआ था उस चीज पे है भारत महाभारत, उस चीज के बारे में बताई गई है महाभारत। ठीक है, भारत युद्ध के बीच में, ठीक है, जिसमें, अ, कौरवास और पांडवास एक दूसरे के लिए लड़े थे। और एक चीज़ हमेशा याद रखना, युद्ध किसी भी चीज़ का सोल्यूशन नहीं है, युद्ध सिर्फ डिजास्टर लाता है। पर जब हमारे पास कोई रास्ता नहीं बचता तब जाके हम युद्ध करते हैं। इस वजह से युद्ध करना भी उचित है, पर तब उचित है जब आपके पास कोई रास्ते ना बचे हो। इन एंड अगर आप, अ, गीता में भी देखो तो कृष्ण जी ने इन एंड जाके युद्ध किया, स्टार्टिंग में नहीं किया। उनने कोशिश की आप समझ जाओ, सुधर जाओ, और आप नहीं समझे, नहीं सुधरे तो उन्हें युद्ध करना पड़ा। इसलिए कृष्ण ने क्या कहा कि जब अगर आप पे वार हो जाए तो उसका रिप्लाई देने के लिए साम दाम दंड भेद चारों पांचों लगाने पड़े, पर पीछे मत हटना, लगा देना। तो तुम लोग भी लगा देना, अभी शांत बैठना पर। The term Upanishad literally implies, क्या बोलता है? सिटिंग नियर। अब उपनिषद में क्या बोला गया है कि गुरु के चरणों के पास बैठ के ही आपको ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। ये भारतीय सभ्यता का बहुत अच्छा नियम है कि गुरु को ईश्वर तुल्य माना जाता है और उसके चरणों के पास बैठ के। और ये चीज़ तो आज के जो, आज के जो बच्चे हैं सब भूल चुके हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप एक रामायण अगर आपने सीखी हो, रामायण जैसे आज, आज इसकी बात हुई, हम रामायण की बात करें, रामायण, रामायण में क्या कहते हैं कृष्ण जी, ए राम जी, जब रावण से नॉलेज लेने जा रहे होते कौन? लक्ष्मण, कि भाई उनके चरणों के पास जाके बैठो और सर झुका के उनसे ज्ञान प्राप्ति की रिक्वेस्ट करो, तब जाके आपको ज्ञान मिलेगा। इसलिए ज्ञान भी ऐसे ही प्राप्त नहीं हो जाता। Recognise the medi-, medi-, medical trio of ancient India from the following option. Medical trio मतलब मेडिकल मेडिसिन के ट्रियो किसे कहा जाता है? चक, चरक संहिता, सुश्रुत जी को और पतंजलि को। Option B will be the correct answer. Charak Samhita, Sushruta and Patanjali, इस तीन को कहा जाता है, याद रखना, भूलना मत। Find odd one out. Samaveda, Yajurveda, Vishnu Purana, Rigveda, कौन सा इसमें है ऑड वन? ये तो वेद है, ये वेद है, ये वेद है, ये पुराण है, तो this will be the correct answer, option C. आज के लास्ट क्वेश्चन, और इसके बाद हम थोड़ा सा ऋग्वेद और लेटर वैदिक की बात करेंगे, थोड़ा डेवलपमेंट देखेंगे, कुछ असेंबलीज देखेंगे जो हमारी छूट गई है, और थोड़ा सा वन सिस्टम के बारे में पढ़ लेंगे जिसमें आपका कुछ भी ना छूटे। Who among the following wrote the Sanskrit grammar, किसने संस्कृत ग्रामर लिखी है? तो पानी जी ने संस्कृत ग्रामर लिखी है, याद रखना। Who wrote the Sanskrit grammar? Panini. Option C will be the correct answer. Aryabhata zero की डिस्कवरी वाले व्यक्ति। चरक संहिता द मेडिसिन बुक, अब कालिदास जी ने क्या किया ये आप बताना। चलो तो आज का लास्ट क्वेश्चन हो गया, यहाँ से अपन का हो गया आपका सारा काम। तो अब यहाँ से हम थोड़ा बात कर लेते हैं ऋग्वेद। ऋग्वेद की कौन सा पॉलिटिकल सेटलमेंट की जो आज मिस हो गया है क्वेश्चन, उसके बारे में। पॉलिटिकल सेटलमेंट कैसा था? कुल, ग्राम, विश, जन, ये स्टार्टिंग में था। तो कुल का हेड कौन था एक हिसाब से? कुलपति हुआ करते थे हेड। ग्राम का हेड ग्रामिनी, विश का हेड विशपति, जन का हेड गोपा, और फिर आगे जाके जनपद, तो जनपद का हेड कौन? राजन। और जनपद के बाद क्या बनेगा? सोलह महाजनपद। सोलह महा महाजन जनपद के बाद क्या बनेगा? महाजनपद। महाजनपद के बाद क्या बनेगा? एम्पायर। ये है पॉलिटिकल सेटलमेंट भारत का, जो धीरे धीरे एम्पायर में बदला, साम्राज्य में बदला, और फिर जो आज भी चला आ रहा है। ठीक है, यहाँ मिस्टेक मत करना। तो कुल का हेड कुलपति, ग्राम का हेड ग्रामीणी, विश का हेड विशपति, जन का हेड गोपा और जनपद का हेड राजन। एक जैसे एक कॉल है, दस कॉल मिलके एक ग्राम बनाते हैं, दस ग्राम मिलके एक विश बनाते, दस विश मिलके एक जन बनाते और दस जन मिलके एक जनपद बनाते और दस जनपद मिलके एक महाजनपद बनाते और ऐसे दस महाजनपद मिलके एक एम्पायर बनाते। ठीक है, यहाँ कोई गलती मत करना। चलो इसको मैं हटा दूँ। बाप रे, पसंद आए तो बताना यार लेक्चर कैसा लग रहा है। मेहनत तो चली रही है, कोशिश पूरी है कि तुम लोग को कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज दे दूँ, पर टाइम भी कम है। अब बात कर लो पॉपुलर असेंबली की। अब आया होगा ना तुम लोग को सबको कि पढ़ना भी है, CDS का पेपर आ गया है, तो अब बिल्कुल घोड़े दौड़ाओगे। पॉपुलर असेंबली, पॉपुलर असेंबली में हम बात करते हैं दो तीन प्रकार की असेंबली होती थी, विधात, विधत, सभा, समिति, ये तीन होती थी। और फिर आता था कौन, राजा, राजन, है ना, ये तीन समिति होती थी। तो इन तीन समिति पे अगर हम चर्चा करते हैं तो बात करते हैं, पहली कौन सी थी, विदत क्या थी, जनता असेंबली थी। कौन थी, जनता असेंबली। चलो ये हो गया जनता असेंबली। सभा, सभा क्या थी, help king to make law. सभा क्या कर रही है, राजा को मदद कर रही है, help king to make law, है ना। ये हो गया, यहाँ तक कोई गलती मत करना बिल्कुल। और समिति क्या कर रही है, to elect king and help king. राजा को चुनने का काम कौन कर रही है, समिति कर रही है। मतलब यहाँ से हमें एक चीज़ समझ में आई है, ऋग्वेद पीरियड में राजा जो था वो कमज़ोर था, पर लेटर वैदिक में ताकत आएगी तो राजा सभा समिति को बदलेगा और अपने, अपने खुद के डिपार्टमेंट मिनिस्टर्स प्लांट करेगा अपने ऑफिशियल और खुद को ताकत में लाएगा। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ ऋग्वेद पीरियड में राजा की ताकत क्या कम है और लेटर वैदिक से राजा की ताकत बढ़ती गई और राजा बहुत शक्तिशाली हो गया, है ना। अब यहाँ तक बात खत्म। अब ऋग्वेद की बात कर लेते, चलो मिटाता जा रहा हूँ मैं सारी चीज़ें। चलो आ जाओ, option C will be the correct पानी। अब आ जाओ थोड़ा वन सिस्टम की बात कर ले हम। वन सिस्टम की तो ऋग्वेद टाइम में दो ही वन सिस्टम थे, कौन कौन से, आर्य और दासा। और ऋग्वेद बिल्कुल आ, मतलब ये मानो 1100 के आसपास, 1100 बीसी के आसपास the priest द किंग और कॉमन पीपल। ये सोसाइटी का डिवाइडेशन था। लेटर वैदिक में क्या आता है? ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, ये क्लासिफिकेशन है स्टार्टिंग का। और फिर ऑल लेट जाके मतलब समथिंग 700 से बीसी के आसपास, नहीं आठ सौ बीसी के आसपास, सॉरी 800 बीसी के आसपास एक क्लासिफिकेशन होता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ये लो, ये क्लासिफिकेशन है वन सिस्टम का। तो लेटर वैदिक में याद रखना ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, और ऋग्वेद में सिर्फ आर्य और दासा दो। ये कलर के बेसिस पे डिसाइडेड था। Arya was fair in colour, Dasa in black in colour. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो तो आज की क्लास के लिए बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो, लेक्चर अच्छा लगा तो बता देना, बिल्कुल अगले लेक्चर और बेहतरीन बनाऊंगा। चलो जब तक के लिए अपना ध्यान रखो, जय हिंद। और 15 अगस्त आने वाला है तो हर घर तिरंगा भूलना मत, रहना चाहिए अपने झंडो। तिरंगा इम्पोर्टेंट है और तिरंगा लगाना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, है ना। तो हर घर तिरंगा की स्कीम के तहत जो हमारे नेशनल थीम है इस बार की भी और लास्ट ईयर की भी, हर घर तिरंगा, तो इस बार भी हम हर घर तिरंगा रहे करेंगे और हम अपने नेशन को प्राउड फील कराएंगे। चलो जय हिंद, अपना ध्यान रखना।